Astrology अंधविश्वास है या फिर सच? क्या ग्रहों की वजह से ही होती है जीवन में उथल पुथल? Astrology को न मानने वालों की आंख खोल देगी ये वीडियो।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। अक्सर एस्ट्रो की जब भी हम बात करते हैं तो हमारे मन में कई तरह के प्रश्न उत्पन्न होते हैं कि आखिर क्या एस्ट्रो में बिलीव करना चाहिए, ज्योतिष में बिलीव करना चाहिए कि नहीं, इस तरीके के कई सवाल होते हैं। ऐसे में आज उन तमाम सवालों का जवाब देने के लिए हमारे पास साथ में मनीष शाही जी हैं, जो कि third eye astro research centre से ताल्लुक़ रखते हैं और साथ ही हज़ारों स्टूडेंट्स को अब तक ट्रेनिंग भी दे चुके हैं, यानी कि एस्ट्रो में कह सकते हैं कि महारथी हैं ये। तो मनीष जी, सबसे पहला सवाल मेरा यही है कि एस्ट्रो आखिर है क्या? एस्ट्रो क्योंकि हर कोई इंसान अलग-अलग डेफिनेशन एस्ट्रो की देता है, तो आपके हिसाब से प्रॉपर एस्ट्रो क्या है?
देखिए, Astrology को अगर मैं एक शब्द में यूज़ करूँ तो कहीं न कहीं इसको हिंदी में ज्योतिष कहा जाता है। तो ज्योतिष का मतलब ही जैसे उसके शब्द से ही बड़ी आसानी से पता लग रहा है कि एक ज्योति है, मतलब एक लाइट है।
जी।
लेकिन इसको लेकर इतनी सारी धारणाएँ हैं हमारे मन में, एक स्टूडेंट के मन में और एक जो होरोस्कोप दिखाने के लिए आता है उसके मन में। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आती है, उनको ये लगता है कि Astrology से ह क्या हम अपनी लाइफ़ को बदल सकते हैं?
बिल्कुल।
देखिए, मैं तो हमेशा यही स्टूडेंट्स को कहता हूँ कि हम लोग अपनी लाइफ़ को तो नहीं बदल सकते। अगर हम कहें कि हमारी छोटी-सी रेमेडी करने से कोई प्लैनेट्स बहुत बड़ा चेंज हो जाएगा तो ये पॉसिबल नहीं है।
हम्म। जी।
लेकिन हमारे अंदर ना हर प्लैनेट के एक पॉजिटिव या नेगेटिव ट्रेट्स होते हैं। अगर हम अपने अंदर उस प्लैनेट के पॉजिटिव ट्रेट्स ले आएँ तो हमें रिजल्ट्स बहुत अच्छे आ सकते हैं।
हम्म। जी।
और कहीं ना कहीं पर हम लोग क्या करते हैं, जैसे स्टोन्स डालते हैं, बहुत सारी रेमेडीज़ करते हैं, जब तक हम उस प्लैनेट के रिलेटेड उस प्लैनेट के पॉजिटिव ट्रेट्स को नहीं अपनाएंगे तो हमें उसके रिजल्ट्स नहीं बहुत अच्छे आ पाते।
हम्म। जी।
तो लोग क्या करते हैं, स- अ, जैसे कि नीलम तो डाल लेंगे सैटर्न का स्टोन, मैं ये नहीं कहूँगा स्टोन नहीं डालने चाहिए या उसका रिजल्ट्स नहीं आता, वो नीलम तो ज़रूर डालेंगे लेकिन जब तक वो हार्ड वर्क नहीं करेंगे तब तक उनको रिजल्ट्स नहीं आएंगे।
बिल्कुल। जी। बिल्कुल।
वो मरकरी का स्टोन तो ज़रूर डालें लेकिन जब तक वो अपनी बहन, बुआ, बेटी और सामाजिक तौर पर कन्या और फीमेल के रिस्पेक्ट नहीं करेंगे तब तक उनको रिजल्ट नहीं आ पाएंगे। तो मेरा तो हमेशा यही मैसेज आता है कि कोशिश करें अपने अंदर हर प्लैनेट के एक पॉजिटिव ट्रेट्स लेकर आएँ।
जी।
ये सब्जेक्ट एकेडमिक में जाकर बहुत अच्छे रिजल्ट्स लेकर आ जा आ सकता है। और थोड़ी-थोड़ी चीज़ों को अगर हम टाइमिंग ऑफ इवेंट के साथ इंटरलिंक करें तो रिजल्ट्स बहुत ही मैजिकल हैं।
हम्म। जी।
लेकिन कुछ लोग ना क्या करते हैं, बिना सीखे, बिना इस विषय को समझे क्रिटिसाइज़ कर देते हैं। अगर वो इस विषय को समझ के क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं फिर बात अलग है, लेकिन सामाजिक तौर पर ऐसा देखने को मिलता है हम बिना उस विषय को समझे ही क्रिटिसाइज़ कर देते हैं, जो कि सही नहीं है।
जी।
और बहुत सारे ऐसे लोग जो इस सब्जेक्ट में बहुत अच्छे से जाना चाहते हैं और वो पहले हिम्मत हार के बैठ जाते हैं।
हम्म। हाँ, मनीष जी, अक्सर जब हम लोग बाहर निकलते हैं, तमाम लोगों से बात करते हैं, तो वो लोग कहते हैं कि वो राशि और इन सब चीज़ों में बिलीव नहीं रखते, एस्ट्रो में बिलीव नहीं रखते, ज्योतिष कुछ नहीं है, राम रावण की राशि एक है, कृष्ण कंस की राशि एक है, तो ज्योतिष कुछ नहीं है, अपने कर्म पर भरोसा करो, ऐसा लोगों का मानना है।
<laughs> जी।
क्या ऐसा सच है कि सिर्फ कर्म पे भरोसा किया जाए या वाकई ज्योतिष विज्ञान भी कुछ ना कुछ या कहीं ना कहीं अहमियत रखता है?
देखिए, कर्म तो सर्वोबली है। अगर हम बात करें राम और राम जी और रावण की राशि एक थी, कृष्ण जी और कंस की राशि एक थी, ये बात सही है, लेकिन सोच एक जैसी नहीं थी।
तो हम रेमेडियल पार्ट में हमेशा ये बात कहते हैं, सॉरी एस्ट्रोलॉजिकल पार्ट में हमेशा ये बात कहते हैं कि कहीं ना कहीं पर हम लोगों का जो कोई भी प्लैनेट का नेगेटिव या पॉजिटिव रिजल्ट आता है वो राहु के थ्रू आता है, और राहु वो चीज़ है जो हमें दिखाई नहीं देती, और हमारे अंदर जो राहु है वो हमारी सोच है।
जी। हम्म।
तो अगर हम अपनी सोच को अच्छा बना लें तो मुझे नहीं लगता हमारे ऊपर कोई भी प्लैनेट्स का नेगेटिव इन्फ्लुएंस आ सकता है।
हम्म।
बेशक राशि एक थी लेकिन उनकी सोच एक जैसी नहीं थी ना। इसका मतलब सिर्फ सिर्फ सोच रॉन्ग होने से उनको इतने बड़े डिजास्टर फेस करने पड़ सकते हैं। तो क्यों ना हम अपनी सोच के ऊपर वर्क करें, अगर हम अपने इंटेलेक्चुअल को अच्छे से यूज़ करें।
बिल्कुल।
और मैं हमेशा कहता हूँ हमारे जो प्लैनेट्स होते हैं ना, ये सामाजिक तौर पर हमारे घर में, हमारे अंदर और हमारे समाज में है। जैसे कि अगर मैं सन की बात करूँ, हमारे अंदर सन हमारा डिसिप्लिन है, हमारे घर के अंदर हमारे फादर हैं और समाज के अंदर हमारी सरकार है। अगर हम किसी भी तरीके से अपने फादर को डिसरिस्पेक्ट करते हैं या चंद्रमा जो कि मदर को रिस्पेक्ट करता, मदर को रिप्रेजेंट करता है, मदर की डिसरिस्पेक्ट करते हैं, तो हमें किसी भी तरीके से पॉजिटिव रिजल्ट्स नहीं आ पाते।
जी। बिल्कुल।
हमें ज़रूरी है अपनी माँ के साथ साथ हर मदरली फिगर लेडी की रिस्पेक्ट करना। अगर हम रेमेडीज़ करने के साथ साथ सामाजिक तौर के ऊपर सूर्य के लिए पिताजी की, चंद्रमा के लिए मदर की, बुध के लिए कन्या की, शुक्र के लिए फीमेल्स की, सैटर्न के लिए लेबर की, इन सभी लोग जो जो रिप्रेजेंट कर रहे हैं प्लैनेट्स को, अगर उनके साथ हम उनकी रिस्पेक्ट करें तो मुझे लगता है वो रेमेडीज से भी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट्स लेकर आ सकता है।
हम्म। हम्म। जी। जी।
प्लैनेट्स कभी हमारे लिए चेंज नहीं होंगे, लेकिन हमें उनके लिए चेंज होना पड़ेगा।
जी।
जी, ये।
तो जिस तरीके से जब भी हम किसी ज्योतिष के पास में जाते हैं तो हमसे हमारी date of birth, proper timing और उस जन्म जो जगह थी, ये अक्सर पूछी जाती है कि एग्जैक्ट आप ये सब चीज़ें बता दीजिए तो आपकी पूरी कुंडली आपके सामने आ जाएगी।
जी, जी।
लेकिन क्या ऐसा पॉसिबल है क्योंकि एक ही उसी पॉइंट पर कई सारे बच्चे जन्म लेते हैं पूरी दुनिया भर में, ऐसा कैसे पॉसिबल है?
देखिए, इसमें क्या होता है ना, हमारी देश काल पात्र परिस्थिति के ऊपर ये सारी चीज़ें बड़ी डिपेंड करती हैं। देश काल पात्र परिस्थिति का मतलब होता है, अगर मैं बात करूँ कि अ, कोई भी सेलिब्रिटी है, अगर उसके बच्चे के होरोस्कोप में अ, मान लीजिए कुछ प्लैनेटरी पोजीशन वीक भी होगी, लेकिन उसके पापा कौन है, उसकी मदर कौन है, वो ऑलरेडी बहुत बड़े सेलिब्रिटीज़ रहे हैं, तो उनको अपने लेवल के अकॉर्डिंग ही बुरे या अच्छे फल मिलते हैं।
जी। हम्म।
अगर मान लीजिए कोई लेबरियस पर्सन है जिसके पिताजी मान लीजिए रिक्शा चलाते हैं, अगर कल को उसके होरोस्कोप में राजयोग पैदा होगा तो वो अ, टैक्सी चला लेगा, क्योंकि उसकी देश काल पात्र परिस्थिति के अकॉर्डिंग वही उसके लिए राजयोग माना जाता है।
जी। हम्म।
तो ओवरऑल अगर देखा जाए कि हम लोग इसको सिर्फ ये सोचते, जैसे मान लीजिए मैंने कोई रेमेडी करवाई वो चेंज हो गया, हमारे पास ऐसी कोई ऑथेंटिकेशन नहीं है कि वो मेरी रेमेडी से चेंज हुई।
बिल्कुल।
अ, हमें कहीं ना कहीं, मुझे हमेशा से ऐसा लगता है कि astrology एक डिवाइन हेल्प है। इस चीज़ में मैं किसी तरह की फेक कमिटमेंट नहीं करना चाहता, क्योंकि इतने बड़े प्लेटफॉर्म के आ- के ऊपर आकर हम किसी तरह की फेक कमिटमेंट करें वो सही नहीं रहता।
जी।
मैं एक बड़ी एक सच बात बताना चाहता हूँ, बहुत बार हमारे साथ ऐसा हुआ कि मैं कुछ होरोस्कोप की डेट ऑफ बर्थ को मैंने गलत लिंक कर लिया, लेकिन जब मैंने उसकी प्रेडिक्शंस की तो वो सारी प्रेडिक्शन सही निकली। ये बातें हमें ये दर्शाती हैं कि कहीं ना कहीं astrology एक डिवाइन हेल्प है। भगवान एक अच्छे विषय को लेकर जो ग्रंथों में जो वेदांग है, वेदांग मतलब वेदों को पढ़ने के जो अंग हैं, उनमें से एक अंग ज्योतिष रहा है।
जी। हम्म।
तो अगर हम उनको पढ़ के लोगों को डायरेक्शंस दे रहे हैं तो हमारे साथ साथ एक कॉस्मिक एनर्जी भी वर्क करती है, जो कि हमारे सत्य के ऊपर और हमारी इंटेंशन के ऊपर डिपेंड करती है।
हम्म।
अगर एक एस्ट्रोलॉजर की इंटेंशन अच्छी है और वो थोड़ा सा स्पिरिचुअली इंक्लाइंड है तो उसके द्वारा बताई गई छोटी सी रेमेडी भी बहुत अच्छा वर्क कर सकती है।
जी, लेकिन क्या ये पॉसिबल है क्योंकि क- अक्सर कई सारे लोग ऐसे आते हैं जो अपनी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा परेशान होते हैं, वो आपके पास में आते हैं कि कुछ उपाय बताइए, आप उनको उपाय बताते हैं, वो उपाय करने के बाद भी वो कहीं ना कहीं उस चीज़ से बाहर नहीं निकल पाते हैं, यानी और उसके बाद में फिर उनका भरोसा जो होता है वो एस्ट्रो से हट जाता है।
जी जी जी। देखिए, लोग ना जाने-अनजाने में एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी एक एस्ट्रोलॉजर के ऊपर डाल देते हैं। अभी हाल ही में मेरे पास कोई astrology के लिए गाइडेंस लेने के लिए आए तो मैंने उनको अ, बहुत अच्छी रेमेडीज़ दी, लेकिन कुछ दिनों के बाद मुझे उनके घर जाने का मौका मिला। वो कहते हैं हमें रिजल्ट्स नहीं आ रहे। तो जब मैं घर गया दोपहर के 2 बजे, वो सर अभी उठे नहीं थे फैक्ट्री जाने के लिए।
हम्म।
तो मैंने उनको ये कहा कि सर आपको एस्ट्रोलॉजिकल गाइडेंस के साथ-साथ अपना थॉट प्रोसेस भी चेंज करना चाहिए।
ओके।
जैसे मैंने पहले कहा, अगर कोई इंसान 2 बजे उठ के फैक्ट्री जा रहा है तो उसका काम कैसे चलेगा?
जी। बिल्कुल।
हमारे लिए अपना हार्ड वर्क, हमारा डिसिप्लिन, हमारा थॉट, हमारे अंदर हमारा दया भाव, ये सारे के सारे पॉजिटिव ट्रेट्स मेरे हर फील्ड के अंदर, मेरे मतलब हर लेक्चर के अंदर ये मैसेज हर क्लास में जाता है। पूरे ऑल वर्ल्ड से अभी लोग हमारे पास पढ़ रहे हैं।
जी।
तो मेरा मैसेज यही जाता है कि अ, कोशिश करें अपने अंदर हर प्लैनेट के ट्रेट्स को ही लेकर आएँ।
जी।
रेमेडीज़ करना बहुत अच्छी बात है। रेमेडीज़ समझ लीजिए हम एक ड्रामेटिक रूप में काम कर रहे हैं। मान लीजिए अगर किसी का मून खराब है तो हम उसको कह रहे हैं आप मीठे दूध का लंगर लगाएँ।
हम्म। जी।
मीठे दूध का जब वो लंगर लोगों को बांटेगा तो उसके अंदर एक मैजिकली दया भाव एक्टिव होगा। तो वो दया भाव जो हमने ड्रामेटिकली एक्टिव किया उसको हम वैसे भी एक्टिव कर सकते हैं।
हम्म।
तो वो जो एक्टिव तभी होगा अगर हमारा प्लैनेट अच्छा होगा, क्योंकि दुनिया की हर चीज़ अ, किसी ना किसी प्लैनेट के साथ लिंक करती है।
जी।
जैसे हर बंदे का एक अपना ब्लड ग्रुप होता है, ऐसे मैं दुनिया का हर आर्टिकल को हम ग्रंथों में पढ़ते हैं कि वो इस आर्टिकल को ये प्लैनेट एक्टिव करता है।
जी।
तो जब हम उस प्लैनेट्स के उस आर्टिकल्स को अच्छा बनाते हैं तो हमें उसके अपने आप रिजल्ट्स आ, आ जाएंगे।
जी।
लेकिन ऑर्गेनिकली वे में हम, हमें हमारे अंदर जो प्लैनेट की तासीर है, ये कहा जा सकता
जी। जी। अ, मनीष जी, जिस तरीके से अभी एक फ़ोटो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही थी, वो थी मुकेश अंबानी के पोते की।
है। हाँ जी। <laughs>
तो अब वो उसको लेकर के पूरी दुनिया का उसे लकी बॉय कहा जा रहा है, लेकिन जब वो पैदा हुआ उस टाइम पे और भी दस बच्चे पैदा हुए होंगे पूरी दुनिया में, तो उनको एक जना एकदम पूरे अच्छे खासे घराने में और सबसे ज़्यादा लकी वो हो गया और दूसरा एक गरीब परिवार में पैदा होता है।
जी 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 बिल्कुल। जी बिल्कुल।
तो क्या उस समय से हम कैसे कह सकते हैं कि इसकी ज़िंदगी अच्छी है, इसकी कुंडली अच्छी है और इसकी खराब है?
हाँ जी, देखिए बिल्कुल, अगर हमने ये देखा ना कि अंबानी के घर में उसका जो अ, वो पैदा हुआ, लेकिन आप ये देखो ना उसके पापा कौन है और उसके दादाजी कौन है और उसके परदादा जी कौन है।
जी। जी।
इसी प्रकार जो रिक्शा वाले के घर पैदा हुआ, फिर उसके पिताजी और उसके दादाजी कैसे हैं।
जी।
चीज़ वहीं आकर ख़त्म हो जाती है कि सर्कमस्टांसेस और हालात, जैसे हमने बहुत लोगों को कोविड में प्रेडिक्शन की थी आप लोग बाहर चले जाएंगे, लेकिन कोविड एक नेचुरल डिजास्टर था जिसमें जो प्रिडिक्टिव पार्ट है हमारा सही नहीं आएगा। और एक एस्ट्रोलॉजर इस बात को लेकर ना बड़ा घबरा जाता है कि मैं इसको सच ना कहूँ, इसको मैनिपुलेट कर दूं, जबकि हम अपने स्टूडेंट्स को कहते हैं मैनिपुलेट मत कीजिए, ये विषय बहुत बड़ा है, इसके लिए बहुत पेशेंस की ज़रूरत है।
हम्म।
जब हम किसी भी बंदे को, चाहे वो अंबानी का बच्चा है, चाहे वो एक नॉर्मल एक साधारण इंसान का बच्चा है, उसके अपनी फैमिली बैकग्राउंड डिपेंड करेगी। लेकिन उस समय पे अगर एक साधारण इंसान के घर में उसका बच्चा पैदा होगा, वो अपने परिवार के अकॉर्डिंग बहुत ज़्यादा राइज कर जाएगा, क्योंकि वो उसी के लिए वही राजयोग होगा।
जी। हम्म।
अगर मान लीजिए वो समय अच्छा नहीं था तो हो सकता है कल को अंबानी के घर में जो बच्चा पैदा हुआ वो जो नई कंपनी खोले वो ना चले, क्योंकि उसके लिए बैड लक वही है, क्योंकि उसको जन्म से ही वो सिल्वर स्पून लेकर पैदा हुआ है।
जी। बिल्कुल। जी। आज जिस तरीके से रेमेडीज़ की हम बात करते हैं, तमाम उपाय हम करते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी सफलता नहीं मिल पाती है। कुछ साल पहले एक मजाक बन गया था, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहूँगी, कि समोसे के संग ग्रीन चटनी नहीं, आप लाल चटनी खाइए, आप पर्स में काला पर्स नहीं, आप ब्राउन वाला पर्स रखिए।
जी, जी।
इस तरीके के उपाय उनके द्वारा बनाए गए और जिसके बाद में पूरी दुनिया में उनका मजाक भी उड़ा और खासतौर से भारत में काफ़ी ज़्यादा।
जी।
इसको लेकर आप क्या कहेंगे?
जी, बिल्कुल। देखिए, इसमें क्या होता है कि अगर मान लीजिए मैं किसी भी चीज़ की प्रेडिक्शन करूँगा ना, पहली बात तो ये है कि 50% वो प्रेडिक्शन सही हो ही जाएगी।
जी।
अगर मेरे पास आने वाले कोई भी पर्सन आए, मैं उनको अ, किसी कोई मेरे से पूछने आ रहा है कि मेरे लड़का होगा कि लड़की होगी, अगर 1000 पर्सन मेरे पास आ रहा है तो मैं सभी एक बहुत बड़े क्राउड को अगर रिप्रेजेंट कर रहा हूँ कि आपके लड़ मैं सभी को कह दूँ लड़का होगा, लड़का होगा, लड़का होगा, तो ये स्वाभाविक है 50% तो लड़के ही होंगे ना।
जी। बिल्कुल।
इसका मतलब अगर हम एस्ट्रोलॉजर नहीं भी हैं तो हमारी 50% प्रेडिक्शन तो वैसे ही सही हो जाती है।
बिल्कुल।
दूसरी बात आ जाती है फेथ। फेथ इतनी बड़ी चीज़ है कि कहते हैं ना आस्था, जहाँ आस्था आ जाती है वहाँ पर तर्क खत्म हो जाता है। तो जो लोग उनको फॉलो करते थे उनके अंदर अपनी आस्था ये होती है कि वो लोग उनकी बातों को सुनकर किसी ना किसी तरीके से शायद ज़्यादा अपने कारोबार में एक्टिव हो जाते थे।
जी, बिल्कुल। हम्म।
अगर मान लीजिए जैसे हम किसी को कहें ना आपका काम चलने वाला है अगले महीने, आप एक्टिव हो जाएँ, आप काम शुरू करें, वो बंदे के सबकॉन्शियस माइंड में एक, एक, एक ना वो चीज़ पैदा हो जाती है कि अब मेरा काम चलने वाला है और मैंने अब इसको करना ही करना है।
हम्म। हम्म।
बस कहीं ना कहीं ये चीज़ें ना साइकोलॉजी पे वर्क बहुत ज़्यादा करती हैं और एक एस्ट्रोलॉजर को मुझे ऐसे लगता है साइकोलॉजी पे बात कभी नहीं करनी चाहिए।
जी।
प्लैनेटरी पोजीशन जो कहती है आप उसी के अकॉर्डिंग डायरेक्शंस दें, क्योंकि कई बार हमारी प्रेडिक्शन सच होने में 2 साल, 3 साल, 4 साल भी लगा देती है।
हम्म। जी।
अभी हमारे पूरे अ, एक तरह से पूरे वर्ल्ड में हमारे स्टूडेंट्स हैं, विदेश में हमारे स्टूडेंट्स हैं, बहुत लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन सिर्फ वो स्टूडेंट अच्छा काम नहीं कर पा रहे जो तर्क में ज़्यादा जा रहे हैं, जिनको लगता है कि हम लोग इस विषय को 100% ले लेंगे, लेकिन उनको ये समझना चाहिए कोई भी विषय अपने आप में 100% कभी नहीं होता।
हम्म। बिल्कुल।
ये चीज़ है।
ज़िंदगी में हर एक सब्जेक्ट जो होता है वो कभी ख़त्म नहीं होता है, आप हमेशा बुढ़ापे तक आप सीखते ही रहते हो उन चीज़ों से। अ, अक्सर जब हम किसी ज्योतिष के पास में जाते हैं तो वो कहते हैं कि हाँ आपके ज़िंदगी में ये ये चीज़ खराबी है, ये ये कुंडली यहाँ से यहाँ है, लेकिन इसका उपाय क्या है, आप दस हज़ार रुपये हाथ में रखिए, आपको उपाय करवाया जाएगा। जिसकी वजह से अक्सर लोग डर के मारे उन एस्ट्रोलॉजर्स या ज्योतिष के पास में नहीं जाते हैं। उनका डर कैसे ख़त्म किया जाए?
देखिए, डर तो ये है कई बार मैं सब मेरा मोटिव ऐसा नहीं है कि किसी मैं एस्ट्रोलॉजिकल फील्ड में किसी इंसान को नीचा दिखाया जाए, ऐसा तो मैं कभी चाहूँगा नहीं, क्योंकि मेरा खुद अ, मेरा विषय ये है और बहुत सारे लोगों को हम एस्ट्रोलॉजर बनाते हैं। लेकिन ये धारणा थोड़ी-सी गलत है और कई बार ऐसा हो रहा है बीमार ही बीमार का इलाज कर रहा है।
और आजकल के समय में अ, बहुत ही अजीब लग रहा है कि अ, हम जब किसी के पास प्रेडिक्शंस के लिए जाते हैं, हमारे पास कोई ऑथेंटिकेशन नहीं है कि वो बंदे को नॉलेज कैसी है।
हम्म।
और ये एक वाकपटुता का विषय है, जिसके जिसके बोलने के स्किल्स जितने ज़्यादा अच्छे हैं, समझ लीजिए वो उतना बड़ा एस्ट्रोलॉजर है। लेकिन ऐसा नहीं है, इसी चीज़ को आधार पर रख के हमने एक 15 दिनों का फ्री कोर्स लॉन्च किया है, जिसमें चाहे कोई इंसान एस्ट्रोलॉजर बनना चाहता है, चाहे नहीं बनना चाहता, वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकता है, क्योंकि लोगों को सिर्फ समझाने के लिए हमें मिनिमम 15 दिन लग जाते हैं कि ये विषय वर्क कैसे करता है।
जी। हम्म।
और लोग भी क्या करेंगे, आप, आप कहीं ना कहीं मैं आपको छोटा सा वाक्य बताता हूँ कि मेरे ही एक स्टूडेंट ने किसी को कुछ एक्सपेंसिव चीज़ दी, तो मैंने उसको पूछा आपने क्यों इतनी महंगी दी?
हम्म।
कहते सर अगर मैं यही चीज़ उनको सस्ती दे देता ना तो उनको लगता था कि मुझे नॉलेज ही नहीं है।
हम्म।
लोगों का स्टेट ऑफ माइंड ऐसा बन चुका है कि वो हर चमकती चीज़ ही सोना लगती है। अगर कोई स्टोन बहुत महंगा है तो उनको लगेगा कि हमारे स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग है तो ये डालना चाहिए।
बिल्कुल।
तो कहीं ना कहीं जितना एस्ट्रोलॉजर्स का थोड़ा सा कसूर होता है जो बहुत ज़्यादा कमर्शियलाइज्ड हैं, लोगों का भी थोड़ा सा है, उनको भी नॉर्मल सी चीज़ सुन के ऐसा लगेगा बस इससे क्या होगा, क्या आप एक छोटे एस्ट्रोलॉजर हैं?
हम्म। हम्म। जी।
जबकि थोड़ी सी मुझे हमेशा लगता है अवेयरनेस की कमी है। हम लोग विदाउट उपाय किए भी, मैं उपायों को गलत नहीं कहूँगा, विदाउट उपाय किए, बिना उपाय किए हम लोग सिर्फ अपनी नेचर में चेंजेस लेकर और अपनी थॉट में चेंजेस लेकर बहुत अच्छा काम कर सकते हैं।
हम्म।
हमारे पास कोई होरोस्कोप नहीं भी है तो हम प्रॉब्लम से जज कर सकते हैं कि उस बंदे का ये प्लैनेट ख़राब होगा। अगर हम होरोस्कोप से बंदे की प्रॉब्लम जज कर सकते हैं तो अगर हमारे पास कोई प्रॉब्लम लेकर आ रहा है तो हम ये जज कर सकते हैं ये प्लैनेट ख़राब है, और जो प्लैनेट ख़राब है उसके कारक तत्वों को अच्छा रखें।
जी। हम्म। जी।
और कहीं ना कहीं तो मैं कहूँगा हर किसी को खुश रखना और अपनी सोच को खुश रखना हमारे लिए बेटर है।
जी। आज के टाइम में जितने भी कई सारे एस्ट्रो हैं जो टीवी पर आते हैं, अपनी अपनी चीज़ें बताते हैं और उनके स्क्रॉल में नीचे नंबर भी दिया जाता है कि आप इस पे कॉल कीजिए, लेकिन जब उन पे कॉल किया जाता है तो उनके जो लोग बैठे रहते हैं टेलीकॉम पर, वो लोग कॉल पिक करते हैं और वो अपने हिसाब से उपाय बता देते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म,
यानी कि जो चीज़ें पूछनी चाहिए वो ऊपर तक ना जाके नीचे ही सॉर्ट आउट हो जाती हैं, जिस वजह से लोग भरोसा भी नहीं कर पाते।
जी, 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 जी। हम्म,
और अक्सर जब दो या तीन ब्रांड्स होती हैं या दो या तीन लोग होते हैं, वो दूसरे वाले को गलत साबित करते हैं, खुद को सही साबित करते हैं। क्या वो गलत होते हैं या उनका देखने का नज़रिया अलग है?
जी, जी। देखिए अ, मैम ये सिर्फ astrology में ही नहीं है ये चीज़, ये चीज़ हर विषय में है।
जी।
अगर हम छोटी सी एक शर्ट भी लेने जाएँगे ना तो साथ की शॉप वाला यही कहेगा कि साथ वालों का कपड़ा अच्छा नहीं है, ये मेरा है। लेकिन हम लोग ज़्यादातर एस्ट्रोलॉजिकल साइंसेज में ज़्यादा इस चीज़ को तवज्जो दे देते हैं।
बिल्कुल सही।
ये शुरू से ही चला आया है, शुरू से हम लोग ग्रंथों में पढ़ते हैं, ये अमीरी गरीबी, किसी को डिग्रेड करना, किसी को नीचा दिखाना, किसी का अपमान करना, ये सारी चीज़ें हर विषय में ही हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन एक अ, इंसान को अपने इंटेलेक्चुअल को यूज़ करना चाहिए, क्योंकि कई बार बड़ा दुख लगता है, कुछ लोग ऐसे हैं जो अ, आप ये लगा लीजिए कि अपनी चूड़ियाँ तक सेल करके लोग रेमेडीज़ कर लेते हैं। ये बड़ा दुख का विषय है। अगर हम ये सोच के चलें कि इसकी जगह हमारी मदर, हमारी बहन हो तो हमारे पे क्या बीते, ये चीज़ थोड़ी सी गलत है।
जी। बिल्कुल सही बात।
आप फीस, मैं तो हमेशा अपने स्टूडेंट्स को कहता हूँ आप अपनी फ़ीस जितनी मर्जी रख लें। हमारे स्टूडेंट बहुत हैंडसम फ़ीस ले रहे हैं, लेकिन हम कहते हैं कि कोशिश करें चीज़ों को बहुत महंगा सेल ना करें।
जी। जी।
लेकिन हैरानी की बात यह है ना कि लोग ही अगर आप उनको सस्ती चीज़ देंगे वही कहेंगे आप अच्छे एस्ट्रोलॉजर नहीं हैं।
बिल्कुल सही बात है।
<laughs> ये चीज़ है।
जिस तरीके से इस वक्त हमारे कई सारे दर्शक इस वक्त हमें लाइव देख रहे हैं, तो उनके लिए आप क्या करना चाहेंगे? क्योंकि उनकी सभी की राशियाँ अलग-अलग है, सबका जन्म स्थान और समय भी अलग है। आखिर वो ऐसा एक कंक्लूजन मैं आपसे जानना चाहूँगी कि ऐसा क्या करें कि सभी की लाइफ अच्छी हो जाए?
जी। देखिए जी, मैं तो हमेशा से ये कहूँगा, मैं आपको थोड़ा-सा अपने बारे में बताता हूँ। मैं खुद 18 ईयर से इस विषय में हूँ और बहुत सारे लोगों को मैं पढ़ा चुका हूँ और बहुत सारे लोग इसमें बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। लेकिन अगर मैं इन सारे विषयों को अ, नैरो करके आपको कहूँ कि हमें क्या करना चाहिए, वो सबसे बड़ी चीज़ ये है कि अ, एक तो विषय बहुत सारे हैं। एक लोगों का ये भी क्वेरी होती है कि हम रेड बुक में जाएँ, हम स्टेलर astrology में जाएँ, नक्षत्र में जाएँ।
बिल्कुल।
देखिए, ज्योतिष कोई भी हो, हमारी राशि कोई भी हो, लेकिन हमारी सोच एक होनी चाहिए। हमारी सोच, हमारा दिमाग तो भगवान ने सेम दिया है।
जी।
तो मैं हमेशा कहूँगा कि हमारे जो 9 प्लैनेट्स हैं, वो 9 के 9 प्लैनेट्स हमारी किसी न किसी एक चीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं। अगर आप लोग सिर्फ उस एक चीज़ को स- सुधार लें, मैंने भी अपने अंदर सुधारा। आज से बहुत साल पहले मेरे अंदर अग्रेशन, मेरे अंदर नेगेटिव थॉट्स, नेगेटिव इमेजिनेशंस थी, लेकिन मैंने ये, अ, मैंने ये खुद सोचा, मैंने ये खुद समझा कि अगर हम सूर्य प्लैनेट जो है, अगर हम अपनी सूर्य की तरह डिसिप्लिन, चंद्रमा की तरह दया भाव, बुध की तरह इंटेलेक्चुअल और कन्याओं का रिस्पेक्ट करना, और गुरु की तरह अपने गुरु और अपने धर्म के प्रति आस्था रखना, शुक्र के लिए फीमेल की रिस्पेक्ट करना, सैटर्न के लिए लेबर की रिस्पेक्ट करना, राहु के लिए हमारी सोच और केतु के लिए हमारे मोक्ष प्राप्ति के लिए सारे कार्य करना, मतलब धर्म के ऊपर चलना।
हम्म।
अगर हम ये सिर्फ नो ट्रेट्स, और ये जो मेरा स्लोगन है ये हर मेरे हर बैच में रहता है, अगर हम लोग ये नौ चीज़ों को सही कर लें तो शायद हमें किसी एस्ट्रोलॉजिकल डायरेक्शंस की इतनी ज़्यादा ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी।
जी।
और astrology को सिर्फ यूज़ करें अपने एजुकेशन गिविंग प्लैनेट्स के लिए, अपने प्रोफेशन गिविंग प्लैनेट्स के लिए, और हमारे अंदर जो नेगेटिव ट्रेट्स हैं उन प्लैनेट्स के पॉजिटिव ट्रेट्स को अपनाएं। और मेरे ऐसा विश्वास है और अपनी इस एजुकेशन के ऊपर मैं तो हमेशा गॉडेस सरस्वती की कृपा कहता हूँ इस विषय को, और मेरा ऐसा पूरा विश्वास है अगर आप इन ट्रेट्स को अपनाएंगे तो आपकी ज़िंदगी बहुत ईजी हो जाएगी, क्योंकि मैंने खुद इन चीज़ों को अपनी लाइफ में अडॉप्ट करके ज़िंदगी को बहुत ही आसान बनाया है।
जी।
Thank you so much.
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद Manish ji, हमारे साथ इतना कीमती समय हमारे साथ बांटने के लिए। तो जिस तरीके से तमाम चीज़ें होती हैं, तमाम सवाल होते हैं हमारे दिमाग में कि एस्ट्रो पर कितना भरोसा किया जाए और कितना नहीं, तो उन तमाम चीज़ों का हमने आपको लास्ट में कंक्लूजन दिया कि आप किन-किन चीज़ों को करके अपनी लाइफ में सुधार कर सकते हैं और अपने करियर में, अपने कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ सकते हैं।
इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।